नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. पितरों को मोक्ष देने वाली एकादशी, इस एकादशी को मोक्षदा एकादशी या वैकुंठ एकादशी भी कहते हैं। इस दिन व्रत रखने से पितृदेवों को मुक्ति तो मिलती है, साथ ही पितृदोष भी समाप्त होते हैं और वाजपेयी यज्ञ, अश्वमेध यज्ञ के इतना पुण्य फल भी प्राप्त होते हैं। तो इस एकादशी व्रत की महिमा बहुत। हमारे हिंदू धर्म में एकादशी का महत्व सबसे ज़्यादा है। वैसे तो एकादशी तिथि हर महीने में दो बार आती है, लेकिन जो मोक्षदा एकादशी है वो मार्गशीर्ष माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी को कहते हैं और इस एकादशी का व्रत रखने से पितृदेवों को मोक्ष की प्राप्ति होती है। अगर इस दिन श्रद्धा भाव से भगवान श्री हरि की पूजा की जाए, उन्हें भोग अर्पित किए जाएं, तो यकीन मानिए आपके पितृ संतुष्ट हो जाते हैं, उनको पीड़ाएं नहीं होती, उनको नर्क यातना नहीं सहनी पड़ती। तो मोक्षदा एकादशी चूँकि शुक्ल पक्ष मार्गशीर्ष के महीने की मनाई जाती है और मोक्ष की प्राप्ति के लिए, अश्वमेध और वाजपेयी यज्ञ की प्राप्ति के लिए ये व्रत अद्भुत है। वैसे इस दिन गीता जयंती भी मनाई जाती है। तो इस मोक्षदा एकादशी का सुमुहूर्त क्या है, कैसे करेंगे पूजा और पारण कब करें? देखिए, मोक्षदा एकादशी इस बार 14दिसम्बर मंगलवार को मनाई जा रही है और धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस एकादशी के व्रत के प्रभाव से पूर्वजों को मोक्ष की प्राप्ति होती है और साथ ही 13दिसम्बर की रात नौ बजकर बत्तीस मिनट से एकादशी तिथि प्रारंभ होगी और एकादशी तिथि समाप्त 14दिसम्बर मंगलवार की रात ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट पर होगी। तो उदया तिथि 14दिसम्बर को है, इसलिए इसी दिन व्रत रखा जाएगा और पूजा भी किए जाएंगे। व्रत का पारण 15दिसम्बर बुधवार की सुबह सात बजकर पाँच मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर नौ बजे के बीच आप कर लें तो उत्तम है। इस एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान वगैरह करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। अपने घर और पूरे घर के मंदिर वगैरह में शुद्ध जल या गंगा जल का छिड़काव करें या फिर जल में थोड़ा सा एक चुटकी हल्दी डालकर पूरे घर में छिड़काव करें। फिर अपने भगवान को स्नान कराएं, स्वच्छ वस्त्र धारण करें या फिर उन्हें पोछें, तस्वीर है तो उसको पोछें। फिर भगवान को रोली, अक्षत, हल्दी से तिलक करें और फिर पूजा आरंभ करें। पहले गणेश जी की पूजा करें, फिर भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा करें। यदि आप व्रत रखते हैं तो फल खाएं, माँ लक्ष्मी के साथ श्री हरि की आरती जरूर कीजिएगा एक साथ। और इस दिन भगवान को भोग में जो भी भोग लगाएं, पंचामृत का भोग लगाएं या फिर आपने फल का लगाया है या आपने जो पंजीरी होता है बनाया है, तो तुलसी के पत्ते जरूर अर्पित कीजिएगा, क्योंकि बिना तुलसी के पत्ते का भगवान भोग ही स्वीकार नहीं करते।
Ekadashi का व्रत महीने में दो बार आता है, शुक्ल पक्ष की एकादशी और दूसरी कृष्ण पक्ष की एकादशी। एकादशी व्रत रखने के महिमा बहुत है। कहा जाता है कि एकादशी का व्रत करने से इंसान के शरीर में एक निश्चित संतुलन बनता है। साथ ही व्यक्ति कोई भी कार्य अगर ईमानदारी से करे तो वो भी पूरा हो जाता है। अगर आप एकादशी व्रत का पालन करते हैं, अनजाने में हुए आपके पाप भी दूर हो जाते हैं। व्यक्ति को मन पुण्य की प्राप्ति होती है, साथ ही मोक्ष की भी प्राप्ति होती है। पुराणों में साल में आने वाली सभी एकादशी व्रत का विशेष महत्व कहा गया है और हर वर्ष 24 एकादशियां आती हैं। अब एकादशी, ऐसी मान्यता है कि एकादशी की शुरुआत उत्पन्ना एकादशी से होती है और इसी एकादशी से एकादशी देवी उत्पन्न हुई थी। इसके बाद ही एकादशी व्रत का आरंभ हुआ। वैसे तो जो भी व्यक्ति एकादशी का व्रत रखकर भगवान श्री हरि विष्णु या विष्णु भगवान के किसी भी रूप का पूजा करता है तो कई जन्मों के जाने अनजाने पाप से मुक्ति मिलती है। साथ ही ऐसे व्यक्ति को मृत्यु के बाद वैकुंठ लोक की प्राप्ति होती है। लेकिन एकादशी व्रत के नियम भी हैं और इस दिन हर एकादशी व्रत के अलग अलग कथा हैं, अलग महत्व हैं और सुनने का भी विधान है। तो सभी एकादशी के लेकिन व्रत करने के नियम एक ही हैं। एकादशी व्रत का उद्यापन अगले दिन यानी द्वादशी के दिन किया जाता है। कुछ ऐसे कार्य हैं जो एकादशी के दिन नहीं करना चाहिए और कुछ ऐसे कार्य हैं जो जरूर करना चाहिए। एकादशी के दिन चावल नहीं खाना चाहिए। एकादशी के दिन बुरे और गलत बातें भी करने की मनाही है। एकादशी के दिन क्रोध ना करें, साथ ही किसी से भी मानसिक या शारीरिक रूप से लड़ाई भी ना करें। इस दिन मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल भी ना करें, झूठ बोलने से बचें, किसी की निंदा चुगली ना करें, भगवान श्री हरि की ज़्यादा से ज़्यादा आराधना करें। संभव हो तो रात में जागरण करें या फिर कम से कम एक दीपक ही जला दें रात 11 से 1 के बीच अपने घर के पूजा स्थान पर। एकादशी के दिन पान और सुपारी भी नहीं खाना चाहिए क्योंकि भगवान श्री हरि को अर्पित होता है। इसके साथ ही इस दिन आप व्रत करें या ना करें, पर भगवान श्री हरि की आराधना जरूर करें। भगवान श्री हरि की मंत्र का जप ज़्यादा से ज़्यादा करें, क्योंकि जितना ज़्यादा आप जप करेंगे मंत्र, उतना ही ज़्यादा आपके जीवन की परेशानियां समाप्त होगी, आपके जीवन के कष्ट मिटेंगे। तो एकादशी व्रत की बहुत सारी महिमा है, लेकिन पूजा पाठ भगवान श्री हरि विष्णु की ही होगी। अब देखिए, एकादशी व्रत है क्या, महत्व क्या है। पुराणों में एकादशी को हरि दिन, हरिवासर के नाम से भी जाना जाता है और इस व्रत को वैष्णव और गैर वैष्णव दोनों ही संप्रदायों के लोग करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि एकादशी का व्रत करना, हवन यज्ञ करना, वैदिक कर्म कांड करना, ये सभी चीज़ों से ज़्यादा आपको सिर्फ व्रत करने से पुण्य मिलते हैं।
और इस व्रत को रखने की एक और मान्यता ये है कि इससे पूर्वज और पितरों को स्वर्गलोक की प्राप्ति होती है। स्कंद पुराण में भी एकादशी व्रत के महत्व के बारे में बताया गया है। जो भी व्यक्ति इस व्रत को करता है उसके लिए एकादशी के दिन गेहूं, मसाले, सब्जियां भी नहीं खाना चाहिए। आप फल जूस लेकर खा सकते हैं, रह सकते हैं। हालांकि इस एकादशी व्रत के दिन बहुत सारे नियम हैं, तो तमाम नियमों के बारे में भी हम जानेंगे, पर इस दिन एक छोटा सा प्रयोग किया जाएगा, वो भी हम आपको बताएंगे। व्रत करने, जो लोग व्रत आज कर रहे हैं उनको कुछ चीज़ों से दूर रहना चाहिए। जैसे कि एकादशी के दिन दांत साफ करने के लिए लकड़ी का दातुन इस्तेमाल ना करें। आप नींबू, जामुन या फिर आम के पत्तों को चबा लें और फिर उंगली से कंठ साफ कर लें। वृक्ष से पत्ता भी नहीं तोड़ना चाहिए अगर आपने व्रत किया है तो। स्वयं के गिरे हुए पत्तों का इस्तेमाल करें। आप चाहें तो घर में ही आप श्रीमद् भागवत गीता का पाठ करें ग्यारहवें अध्याय का, या फिर सुन भी सकते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का ज़्यादा से ज़्यादा जप करें। दान धर्म करने की भी मान्यता है। एकादशी के अगले दिन द्वादशी तिथि के दिन आपको सुबह उठकर सुबह आठ, अमूमन हर एकादशी तिथि में सुबह साढ़े पाँच से आठ सवा आठ के बीच ही आपको पारण करना चाहिए। और पारण करने के पहले आप थोड़ा सा पैसा निकाल दें या फिर कुछ सामान निकाल दें या सामान्य भोजन की तरह ही कुछ खाना वगैरह निकाल दें। ऐसा करके फिर आप व्रत तोड़ें। त्रयोदशी तिथि से आने से पहले ही व्रत का पारण कर लें, इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि एकादशी व्रत का पारण द्वादशी तिथि में ही होना चाहिए। तो आप कोई चूक ना हो इसका ध्यान रखें। भले ही आप चौबीस एकादशी ना करें, मुख्य मुख्य एकादशी करें, लेकिन आप नियमों का पालन जरूर कीजिएगा। तो एकादशी के दिन जहाँ तक संभव हो कम बोलें, सात्विक रहें, बाल मत कटवाएं, घर में जो वृक्ष हैं किसी के भी पत्ते ना तोड़ें, चावल तो नहीं ही खाना चाहिए, किसी और का दिया हुआ अन्न भी मत खाइए और मन में किसी भी प्रकार का विकार ना आने दें। अब जैसे कि लोग, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, फलारी में गोभी, पालक, सलजम वगैरह जूस वगैरह ले लेते हैं, मत खाइएगा, आप फल खाइए। एकादशी व्रत की कथा जरूर सुनें, क्योंकि इसके पीछे कई सारी कहानियां हैं। व्रत कथा बहुत महत्वपूर्ण है और एकादशी के दिन सुनने से व्रत कथा जो है ना बहुत अनिवार्य माना जाता है। शास्त्रों में कहा गया है कि बिना एकादशी की व्रत कथा सुने व्यक्ति को उपवास का पूरा फल नहीं मिलता। और तमाम बातें अभी तक हमने आपके साथ साझा किया कि कैसे एकादशी का व्रत करना चाहिए और क्या करना चाहिए। लेकिन आज हम एक छोटा सा प्रयोग लेकर आपके साथ जुड़े हैं। एकादशी के दिन आप जब व्रत करेंगे तो शाम के समय एक छोटा सा काम कीजिएगा।
आप अपने घर में जब शाम में दिया बाती करेंगे तो दीपक में एक लौंग डाल दीजिए और अपनी मनोकामना कहिए, फिर आरती वगैरह करें, पूरे घर में दिखाएं। आप चाहें तो कपूर के सहारे लौंग डालकर जलाकर भी पूरे घर में दिखा सकते हैं या घी का बाती में भी कर सकते हैं। अगर आप दीपक में एक चुटकी काला तिल डाल देते हैं तो पितृदोष समाप्त हो जाते हैं। लेकिन ये दीपक आप अपने घर के आसपास जहाँ भी पीपल का पेड़ है, शाम के वक्त सरसों के तेल के दिया में या तिल्ली के तेल के दिया में जलाएं और उसी में एक चुटकी काला तिल डालकर जलाएं तो पितृ शांत हो जाते हैं और पितृदोषों से मुक्ति मिल जाती है। जब आप तुलसी के नीचे दिया जलाएंगे तो उस दीपक में एक लौंग रखिएगा, आपकी कामना तुलसी महारानी जरूर पूरी करेगी। दूसरा, जो घर में दीपक जलाएंगे आप उसमें लौंग या काली मिर्च रखें या ना रखें, लेकिन सरसों के, पीली सरसों के दो चार दाने जरूर रख दीजिएगा। इस दिन सरसों का विशेष प्रयोग किया जाता है क्योंकि अगर किसी भी तरह का आपके घर के आसपास निगेटिव एनर्जी है और तृप्त आत्माएं हैं तो वो शांत हो।